अब डाउटनट ऐप पे मिलेगा आपको क्लास सिक्स से लेकर आई I T JEE तक के मैथ के साथ साथ क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के फिजिक्स और केमिस्ट्री के सभी सवालों के जवाब। बस डाउटनट ऐप से किसी भी क्वेश्चन की फ़ोटो खींचे और तुरंत पाइए वीडियो सोल्यूशन। इसलिए आज ही डाउनलोड कीजिए डाउटनट ऐप, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। देखिए साहब, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे यूपी Polytechnic Entrance Examination 2020 के स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स के part-11 के बारे में। इसके पहले हमने आपके लिए ऑलरेडी 10 पार्ट अपलोड कर दिया है। जी हाँ, 10 पार्ट आपके लिए ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। तो अगर आप नहीं देखे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए प्लेलिस्ट के लिंक पर क्लिक करके आप सभी पार्ट्स को बेहद आसानी से देख सकते हैं। इससे पहले हम इस वीडियो को शुरू करें, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Pandey ji Technical, मैं हूं आपका दोस्त रोशन पांडे। आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे दोस्त आप न्यूमेरिकल्स का एक पार्ट देख पा रहे होंगे जो कि है आपका कि वायु के सापेक्ष जल तथा कांच के अपवर्तनांक क्रमशः चार बटा तीन और तीन बटा दो है, तो कांच का जल के सापेक्ष अपवर्तनांक क्या होगा। ठीक है, यानी कि आपका वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक दे दिया गया है, तो इसको हम कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे ए एन डब्ल्यू। ठीक है, पहला है ए एन डब्ल्यू बराबर दिया गया है चार बटा तीन, यानी कि वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक, refractive index of water with respect to air. ठीक है, तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे। और दूसरा आपका दिया गया है वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, यानी कि A N G, refractive index of glass with respect to air. ठीक है ना, तो ये चीज दिया गया है कितना, तीन बटा दो दिया गया है। तो अब पूछा क्या जा रहा है, पूछा जा रहा है आपका कि कांच का जल के सापेक्ष अपवर्तनांक होगा, यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास पूछा जा रहा है विथ रिस्पेक्ट टू वाटर, यानी कि डब्ल्यू एन जी पूछा जा रहा है, कांच का जल के सापेक्ष अपवर्तनांक पूछा जा रहा है। यानी कि इसको सिंपल भाषा में कहें तो इसको हम कह सकते हैं कि जल, अ, जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। ठीक है, जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, तो इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। तो आइए देखते हैं कि कैसे हम निकालते हैं। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दो साल आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है, 2006 और 2011। ठीक है ना, क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे देखते हैं। देखिए, वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक दे दिया गया है चार बटा तीन और वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक दे दिया गया है तीन बटा दो। तो अब पूछा जा रहा है कि जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक कितना होगा। ठीक है, तो देखिए जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक यानी कि डब्ल्यू एन जी से प्रदर्शित करेंगे। डब्ल्यू मतलब वाटर और जी मतलब ग्लास मतलब कांच। ठीक है, तो डब्ल्यू एन जी यानी कि जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक बराबर होता है ए एन जी और बटे में ए एन डब्ल्यू। ये अब आपको पता कैसे चलेगा कि ए एन जी ऊपर रहेगा और ए एन डब्ल्यू नीचे रहेगा। देखिए इसके लिए भी एक सिंपल सा ट्रिक है कि एन लास्ट वाला जो रहेगा यानी कि एन जी, एन जी यानी कि अंतिम वाला है ये ऊपर रहेगा। ठीक है, एन जी, एन जी ऊपर हुआ और उसके बाद डब्ल्यू वाला पार्ट नीचे रहेगा यानी कि एन डब्ल्यू नीचे रहेगा। यानी कि डब्ल्यू एन जी को लिखेंगे कांच का अपवर्तनांक बटे में जल का अपवर्तनांक, यानी कि ये जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक है तो पहले अंतिम वाले को ऊपर लिखेंगे यानी कि कांच के अपवर्तनांक को पहले लिखेंगे और बटे में जल के अपवर्तनांक को लिखेंगे। इसी तरीके से मैं एक और चीज़ बताऊं, जैसे यहाँ पे कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक अगर किया जाए और इसको मैं कहूं कि आप इस अनुपात वाले में कन्वर्ट कीजिए, तो आप क्या करेंगे, पहले वायु का अपवर्तनांक और बटे में कांच का अपवर्तनांक, यानी कि अंतिम वाले को ऊपर लिखेंगे और उसके प्रारंभिक वाले को नीचे लिखेंगे। तो यही ट्रिक आप ध्यान रखिएगा। तो डब्ल्यू एन जी में हम क्या करेंगे, डब्ल्यू एन जी बराबर ए एन जी यानी कि एन जी भी लिख सकते हैं सिर्फ ए एन जी और बटे में ए एन डब्ल्यू या फिर एन डब्ल्यू भी लिख सकते हैं सिर्फ, ठीक है ना। अब जरा देखिएगा ये कांच का अपवर्तनांक कितना दिया है, कांच का अपवर्तनांक दिया है तीन बटा दो, तो हम यहाँ पे लिखेंगे तीन बटा दो। फिर जल का अपवर्तनांक कितना दिया है, तो जल का अपवर्तनांक दिया है चार बटा तीन, तो बटे में लिख देंगे चार बटा तीन। अब ये देखिए ये है तीन बटे में दो और बटे में चार बटे में तीन है, ठीक है। तो ये नीचे वाला सबसे ऊपर वाला में गुणा होता है और बटे में बीच वाला बीच वाला में गुणा होता है, तो तीन गुणे तीन और बटे में चार गुणे दो, तो तीन तिरी के नौ और बटे में आठ, चार दूनी के आठ, तो नौ बटा आठ जो है वो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा, डब्ल्यू एन जी का मान निकल के आ जाएगा, यानी कि जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, ठीक है। और यही क्वेश्चन में पूछ रहा है कि जल का, कांच का जल के सापेक्ष अपवर्तनांक क्या होगा या फिर जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक क्या होगा, ठीक है। तो आशा करते हैं कि बहुत अच्छे तरीके से हमने आपको बताया होगा। सिर्फ एक कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है कि जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, ये यानी कि ए एन जी, जिसका अपवर्तनांक होगा ना वो एन जी रहेगा। यानी कि यहाँ पे क्या कह रहा है, जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, यानी कि कांच मतलब ग्लास, तो एन जी, एन जी मतलब कांच का अपवर्तनांक बराबर में होगा, तो हम लिखेंगे एन जी और बटे में एन डब्ल्यू, यानी कि पहले कांच का अपवर्तनांक और बटे में जल का अपवर्तनांक, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, और दोनों की वैल्यू रख देंगे, आंसर निकल के आ जाएगा। तो उम्मीद है कि आपको ये सारे क्वेश्चन, ये जो है कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ आया होगा। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और बताइए उन्हें कि Pandey ji Technical चैनल पे ज़बरदस्त तरीके से आपको चीज़ें बताई जा रही हैं। और अगर आप चैप्टर वाइज स्टडी करना चाहते हैं तो आप जो है वो प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कीजिएगा। तीनों प्लेलिस्ट आपके लिए बना दी गई हैं, फिजिक्स की, केमिस्ट्री की और मैथमेटिक्स की, जिसमें कई चैप्टर्स भी आपके फिनिश कर दिए गए हैं, पूरा चैप्टर पार्ट बाय पार्ट करके, तो आप उन्हें भी देख सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।